दोस्तों स्वागत है आप सभी का टेक्निकल गाइड पर आज किस वीडियो में हम बात करने वाले रेड्मी के ट्वेंटी प्रो के बारे में और हम यह देखने वाले आज किस वीडियो में आनि मैं आपको पताने वाला हूँ यह फोन क्यूं वर्थ है बाय करना सची में सब्सक्राइब को छोड़ देना चाहिए यह वीडियो बहुत हेल्फुल होने वाली अगर आपका बजट थर्टी थाउजन के आराउंड और आपको इक बहुत अच्छा फोन चाहिए तो इसलिए वीडियो को पूरा एंड तक दिकना जरा भी मिस मत खरना तो चलिए और सबसे पहले मैं आपको यह बता दू कि जो भी लिंक्स है वो नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे चाहिए वो इस रेडिमी के 20 प्रो के हो या जो गैजिस में वीडियो बनाने के लिए यूज करता हूं उसके लिंक्स हो तो सभी आपको नीचे ड 20 प्रो को बहुत ही अच्छे से डिजाइन किया है जिसके मरसे यह जो फोन है यह थोड़ा सा कम प्राइज में है वन प्लस सेवन से और बीट कर देता है वन प्लस सेवन को चलिए जानते हैं और जैसा कि मैंने बोला यह मेरा रिव्यू है तो सबसे पहले ही मैं आपको बता लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए तो यह तो मैं आपको जरूर बताऊंगा और क्यों वन प्लस से अच्छा है वह भी बताऊंगा तो यह रिव्यू है और डिवाइस के स्पैसिफिकेशन इतने अच्छे तो भई यूस करने में ऐसा क्या रिव्यू चेंज हो जाएगा रिव्यू वही रहेगा क्योंकि यह डिवाइस सच में अच्छा है तो चलिए शुरू करते हैं आज किस वीडियो को और सबसे पहले मैं बता दूँँ आपको इसके स्पैसिफिकेशन के बाद मैं आपको बता दूँगा क्यों यह वन प्लस से जादा अच्छा है यहां पे तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके प्रोस्टर के बारे में या जो सी प्यू या एसो सी यह यूज करता है वह है यहां पे फ्लैक्शिप लेवल का स्नैप ट्रेगन 855 तो इसलिए प्रोस्टर तो इसको एक्सपेरियन करने की ज़ुद नहीं क्योंकि यह पहले से फ्लैक तो सनैप्रेगन 855 के साथ यह आपको मिल जाता है अगर मैं आप डिस्पले की बात कए हँग तो डिस्पले में आपको यहां पे अपे च्शलेजिप जाता है और यह इसको इसकी सब्सक्राइब ब्राइटनेस में यूज करोगे तो आपको यहां पे कोई भी इश्यू नहीं होगे स्क्रिन को देखने में और हाँ यह एक फुल स्क्रीन डिस्प्लेय यानि कोई नॉच नहीं है जो कैमरा है वह पॉपॉप के जो डिजाइन है जो बॉड़ी उस में से पॉप-उप यानि आउट होगा उसमें से निकलेगा फोन में से निकलेगा कैमरा और अगर आप डिस्प्ले में थोड़ा और इंट्रेस्टिड है जानने में तो यह बता दू कि जो वन प्लास सेवेन जो पिक्सल पर इंच ऑफर करता है जो रेडमी के 20 प्रो ऑफर करता है अब रैम ऑप्शन की बात कर लेते हैं तो यह आते हैं 6GB RAM के साथ और 128GB स्टोरेज के साथ और इसका जो प्राइज है प्राइज भी चलो अभी बता देता हूं 6GB RAM और 128GB स्टोरेज बेस मॉडल है इसका प्राइज है 28,000 रूपीज और इसका जो नेक्स हाय एंड मॉडल है वह होता है 8GB RAM वाला और यहां पर 256GB की यहां पर स्टोरेज आपको मिल जाती है और इसका प्राइजिंग इससे ज्यादा होगा तो उसके हम यहां पर बात नहीं करेंगे किस्टार्टिंग रेंज यहां पर 28 से है तो 28 में आपको 6GB RAM और 128GB की यहां पर स्टोरेज मिल Redmi K20 Pro और OnePlus 7 के बीच में यहीं पर competition आता है जोगी है camera के module में यानि यहां पर दोनों के camera में फर्क है और यहां पर easily कि बात करें जो कि आपको Redmi K20 Pro में मिल जाता है उसमें जो में सेंसर है यहां पर वह सपोर्ट करता है अप्टू 48 मेगा पिक्सल का काउंट और यह 48 मेगा पिक्सल वाला सेंसर है यह सोनी के तरफ से आता है तो यानि आप यहां पर जो क्वाल्टी है उसको कर सकते कि यहां प आपको बहुत ही अच्छी परफॉर्मेंस प्रोवाइट करवाय देगा यह तो गैरेंटी यहां पर जो दूसर सेंसर है वह यहां पर है एट मेगा पिक्सल का एक टेली फोटो लेंस जो आपको यहां पर करता है एफ 2.4 का अपरचर और जो इसका पिक्सल साइज है वह यहा आता है सेम यहां पर पिक्सल साइज यानि 1.12 माइक्रॉन का पिक्सल साइज वीडियो की बात करों तो आप वीडियो 4K अल्ट्रा एच्डी पर रिकॉर्ड कर सकते हो 30 60fps फूल एच्डी वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो 30 या 60fps और यहां पर लिकिन इनने 720p का जो वीडियो है जो 720p का resolution वीडियो है उसमें आपको यहां पर सिर्फ दिया है 30fps का पता नहीं क्यों 60 और 90 फ्रेम्स भी दे सकते हैं लेकिन पता नहीं क्यों तो छोड़ो उसको 720p 30fps पर सेकेंड पर रिकॉर्ड कर पाओगे अब हम बात करते हैं यहां पर फ्रेंट कैमरा स्की तो फ्रें मैं आपको यह बता दूँ कि यह जो कैमरा है वह क्यों यहां पर अच्छा है जो वन प्लस दूसरी बात उसका जो वन प्लस सेवन में कैमरा यूज किये गए है उनका जो पिक्सल साइज वह बहुत ही चोटा है यानि अपर्चर सेम है एक फ़ण प्रेंट सेवन का यानि है लेकिन जो Pixel Size 1Plus 7 में जो starting वाला Variant At 33,000 वाला वहां पे पिक्सल साइज आपको मिल जाता है वो है और 0.8 Micron का और और 1 micron का बस यानि बहुत ही ज्यादा चोटा यहां पर एक पिक्सल पड़ता है यानि जो लाइट होगी मतलब क्या यहां पर क्लार्टी होगी वो तो पता नहीं लेकिन हाँ वन प्लस को कि अपने सॉफव्वेर ऑक्सिजन ओएस के मैंसे बहुत ही ज्यादा इसको अच्छे से 12 मेगा पिक्सल दे रहे और जो अपर चरे वो भी हाँ पर चलो अच्छा है लेकिन जो इसका आपर जो एक पिक्सल साइज है वह यहां पर बहुत ही जादा चोटा हो जाता है जो कि मेरे ख्याल से अच्छी बात नहीं है और अगर हम कंपार कर इसको फ्रण साइड 12-0 10-21-1.7 तो क्यों आप अच्छा हडवर यहां पर ले तो इसलिए 1-7-7 रेड्मी के 20 प्रों का चैमरा यहां पर जाधा अच्छा परफॉर्म करेगा अब एस रेड्मी के 20 प्रों में आपको 4000 मिलीयम्प हर की बैटरी मिल जाती है जबकि 1प्लस 7 में आपको 3700 मिलीयमप बैटरी मिल जाती है दोनों की बैटरी में जो अच्छी एक्वाल्टी जो अच्छी बैटरी लाइफ आपको प्रोइट करेंगा वह यहां पर आफकोस रेड्मी के ट्वेंटी प्रो है क्योंकि दोनों में प्रोच जो है वह सेमी यूज किया गया निस नाप्रगण 855 तो यहा पर जादा बैटरी है यानि रेड़री के 20 प्रो में जादा बैटरी मापको मिल जाते है 300 मिलियंप आवर की तो वह आपके और भी ज्यादा बैटरी लाइफ पर प्रोड करवा देगा और जो रेडमी 20k20 pro है उसमें आपको फार्ट चार्जिंग का भी option मिल जाता है 27 watts का फार्ट चारजर आपको मिल जाता है जो कि यहां पर फार्ट चार्जिंग में मदब करेगा USB Type-C के साथ यहां पर फार्स चार्जिंग भी आपको मिल जाती है और यहां पर MIUI 10 यहां पर इसका बारेटिंग प्रोसर तो हमने बात करी लिए तो अब इससे यह कंक्लूजन मैं आपको देता हूं और मेरा रिव्यू इसका यह है कि रेडमी के अगर आप सोच रहों कि मैं कौन सा फोन लूब 1 प्लस 7 या रेडमी के 20 प्रो तो 1 प्लस 7 6,000 रुपीज जादा है मलब जो 1 प्लस 7 का प्रा बहुत ही जादा चोटा है और रेडमी के 20 प्रो का बहुत ही जादा बड़ा पिक्सल साइज मिल जाता और दोनों का अपरचर भी सेम है वन तो क्यूं आम एक अच्छा है आप फोन ले जिसमें एक अच्छा कैमरा आपको मिल जाता है दोनों में आपको स्नाप्रगन 855 मिल बड़ा है तो थोड़ा संते में भी और जो स्पेसिफिक्शन दिश्प्लेय। में जिसमें एंपन प्लस के साथ और और आपको यह लेना है तो आप या 7 प्रो gsm लिंक से वन प्लस सेवन या सेवन प्रो को पर्चेस करोगे तो चैनल को यहां पर थोड़ी हेल्थ मिल जाएगी जिसके मज़से में यहां पर फ्यूचर में और अच्छे लेना बहुत ही अच्छा फोन है और बहुत ही सस्ते प्राइज में आपको यहां परफॉर्मेंस अच्छा कैमरा अच्छी बैटर लाइफ एक अच्छा डिस्पलें बहुत मिल जाता हैं तो यह था मेरा रिव्यू तो बस आज किस वीडियो में अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो कर देना इसको एक लाइक और अगर मन में अभी भी कोई सवाल है तो इसे कमेंट सेक्षिन में पूछ सकते हो उसका रिपला आपको ज़रूर मिलेगा मेरा इंस्टाग्राम और फेस्बुक और ट्विट सब्सक्राइब आज के इस वीडियो में इतना है और वीडियो देखने के लिए आप सब्सक्राइब बहुत बहुत थैंक यूँ